Leopard and porcupine fight. एक जंगल में एक चीता रहता था। उसे अपनी ताकत का बहुत घमंड था। तेजी से भागने के कारण उसे लगता था कि वो किसी का भी शिकार कर सकता है। एक बार उसकी नजर जंगल में रहने वाली साही पर जाती है।
आज तक तो छोटे और बड़े सभी जानवरों का शिकार किया है, पर ये साही का मैंने कभी शिकार नहीं किया। वैसे उसके बच्चे भी उसके पास हैं, तो नरम नरम मांस खाने में तो और भी मजा आएगा, और उनका स्वाद, ओहो हो, ये तो मुझे मौका कभी नहीं मिला।
उस जंगल में साही अपने बच्चों के साथ रहता था। चीते का मन उसे खाने का होता है और वो उसका शिकार करना चाहता है, इसलिए वो पेड़ के पीछे साही पर नजर रखता है और सही मौके का इंतजार करता है। ये सब पेड़ पर बैठा बंदर देख लेता है और वो चीता से कहता है,
अरे चीता, तू जो सोच रहा है ना वो हो ही नहीं सकता। तुम साही का शिकार नहीं कर सकते। तुम क्या, कोई भी उसका शिकार नहीं कर सकता, सब उससे डरते हैं।
मतलब क्या है तुम्हारा बंदर? मैं क्यों नहीं कर सकता साही का शिकार? मुझसे फालतू की बातें मत करना। मैं बहुत फुर्तीला और तेज जानवर हूँ। आज तक भला मुझसे कोई बच सका है? तो ये मामूली साही क्या चीज है?
अरे इसे मामूली मत समझो, साही के ऊपर जो नुकीले कांटे हैं वो किसी को भी घायल करने के लिए काफी हैं।
हम्म, मैं तो उन कांटों को नोच लूंगा। अब तो देखता रह तू, पहले इन साही का शिकार करता हूँ और बाद में तेरा। चीता की ये बात सुनकर बंदर डर के मारे वहां से छूमंतर हो जाता है। चीता बहुत ही घमंडी था। वो साही के सामने आता है, उसे देखकर घुर्राने लगता है। साही समझ जाता है कि चीते के मन में क्या चल रहा है। साही कहता है,
अरे ओ चीते, मैं पहले ही आगाह कर देता हूँ, तुम मेरे और मेरे बच्चों से दूर रहो। एक कदम भी आगे किया तो तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा।
इतना सा साही और मुझे चेतावनी दे रहा है तू? तुम्हारी इतनी हिम्मत! चुपचाप से अपने बच्चे मेरे हवाले कर दे, नहीं तो तुम्हारा अंजाम अच्छा नहीं होगा।
खबरदार मेरे बच्चों की तरफ अगर आंख उठाकर देखा तो। हिम्मत है तो पहले मुझसे मुकाबला करके दिखा।
मुकाबला और तुमसे? ठीक है, मैं तैयार हूँ। आज पहली बार मुकाबला करके शिकार करूंगा। साही अपने बच्चे को पेड़ के पीछे रखता है और चीता से मुकाबला करने के लिए सामने आता है। दोनों भी एक दूसरे को बराबर की टक्कर देने के लिए तैयार थे। उन दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। चीता साही पर हमला करता है, तब उसे उसके नुकीले कांटे चुभने लगते हैं, पर वो फिर भी हार नहीं मानता। तब चीता सोचता है,
अगर साही को मारना है तो उसकी पीठ पर हमला करना नहीं चाहिए। उसके कांटों से तो मैं ही घायल हो जाऊंगा। मुझे उसकी गर्दन के नीचे हमला करना पड़ेगा, तभी वो मेरी पकड़ में आएगा।
चीता ऐसा सोच ही रहा था कि साही कहता है,
क्या बात है चीता, लड़ाई से डर तो नहीं गया? चल अभी भी वक्त है, पीछे हट जा।
साही उसे ऐसा कहता है, पर चीता तो कुछ और ही सोच रहा था। तब चीता अपने हमले का रुख मोड़ देता है और साही पर नीचे से हमला करने लगता है, जिस वजह से साही को भी गर्दन पर जख्म हो जाता है। उनके बीच में भयानक लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ते लड़ते चीता साही की गर्दन पकड़ लेता है। अब साही को कुछ समझ नहीं आता।
अरे ये क्या, इस चीता ने बड़ी होशियारी दिखाई है, पर मुझे भी अपने बच्चों के लिए कुछ करना ही होगा।
साही ऐसा सोचकर अपनी पूरी ताकत से खुद को मोड़ देता है, जिस वजह से उसके शरीर के कांटे चीता की आंखों में घुस जाते हैं। वैसे ही चीता साही को छोड़ देता है और चिल्लाने लगता है,
हाय हाय मेरी आंख, मेरी आंख।
इस तरह से साही ने अपने शरीर पे बने कांटों से अपने और अपने बच्चों की जान बचाई। चीता अब देखने के लायक नहीं रहता और अब वो किसी का भी शिकार नहीं कर सकता था। तब साही अपने बच्चों से कहता है,
देखा बच्चों, हम अपने शरीर की वजह से अपना कैसे बचाव कर सकते हैं। आगे चलकर तुम्हें भी ऐसा ही करना है, तो ये बात तुम ध्यान में रखना।
इस तरह से साही अपने बच्चों के साथ उसी जंगल में आराम से रहने लगता है। हर किसी में कोई ना कोई ताकत छुपी रहती है, बस हमें उसे पहचान कर उसका इस्तेमाल करना चाहिए, पर उस ताकत पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। होशियार कछुआ और बतख। जंगल से कुछ दूर पर एक तालाब था। उस तालाब में कछुआ और बतख दोनों अच्छे दोस्त थे और एक साथ ही रहते थे। एक दिन बतख कछुए से कहता है,
दोस्त, मैं तुमसे तेज भाग सकता हूँ।
बतख की बात सुनकर कछुए ने कहा,
अच्छा, तो मैं तुमसे भी तेज भाग सकता हूँ।
तो ठीक है, हम इस पानी में एक प्रतियोगिता रखते हैं। पहले हम दोनों में से जो भी उस पार किनारे पहुंचेगा वही जीतेगा।
इस तरह बतख और कछुआ प्रतियोगिता रख लेते हैं और प्रतियोगिता में कछुआ जीत जाता है। तब कछुआ बतख से कहता है,
देखो, मैंने तुमसे कहा था मैं तुमसे भी तेज भाग सकता हूँ।
कछुए की बात सुनकर बतख कहता है,
ये पानी है ना, इसलिए तुम तैरते हुए भाग गए। इस बार हम पानी से बाहर जाकर प्रतियोगिता रखते हैं, तब देखेंगे कौन जीतता है।
ठीक है, तो तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी कर देता हूँ। जमीन पर भी मैं ही जीतूंगा।
दौड़ की प्रतियोगिता शुरू करने से पहले बतख दौड़ने लगता है। कछुआ धीरे धीरे दौड़ रहा था कि तभी रास्ते में भालू आता है। बतख भालू को देखकर एक पेड़ के पीछे छुप जाता है।
भालू अपने पैर से कछुए को पकड़ लेता है। तब कछुआ भालू से कहता है,
तुम मुझे छोड़ दो।
मैंने तुम्हें खाने के लिए पकड़ा है, ना कि छोड़ने के लिए।
तब एक कछुआ होशियारी से भालू से कहता है,
तुम मुझे नहीं खा पाओगे, क्योंकि मैं पानी से बाहर आने की वजह से सूख कर सख्त हो गया हूँ। अगर यकीन नहीं होता तुम मेरी पीठ को दबा कर देख लो।
भालू कछुए की पीठ को दबा कर देखता है।
सही में ये तो बहुत सख्त है, अगर इसे खाऊंगा तो मेरे तो दांत ही झड़ जाएंगे।
तभी कछुआ भालू से कहता है,
मुझे पास के तालाब में ले जाओ और मुझे पानी से भिगा दो, तभी मैं नरम बन सकूंगा और फिर तुम आराम से मुझे खा सकोगे।
भालू ऐसा ही करता है। कछुए को तालाब के पास ले जाता है। भालू कछुए को पानी में डुबोता है, पर भालू अपना पैर कछुए पर से हटाता नहीं। तब फिर कछुआ भालू से कहता है,
मैं सब जगह अच्छे से भीग गया, लेकिन जहां पर तुमने पैर रखा वहां मैं अभी भी सख्त हूँ।
ये सुनकर भालू अपना पैर हटा लेता है। जैसे ही भालू अपना पैर हटाता है, कछुआ तुरंत तैरता हुआ पानी में दूर निकल जाता है।
अरे, ये कछुआ तो बहुत होशियार निकला, इसने बहुत चालाकी से अपनी जान बचा ली।
ये सोचकर भालू निराश होकर वहां से चला जाता है। तब कछुआ पेड़ के पीछे छुपे बतख से कहता है,
दोस्त, अब वो भालू जा चुका है, तुम भी बाहर आकर पानी में छुप जाओ।
बतख भागते हुए पानी में जाकर कछुए से कहता है,
तुम तो बहुत होशियार हो, आज तुमने अपनी होशियारी से अपनी जान बचा ली। आज के बाद मैं तुमसे कोई प्रतियोगिता नहीं लगाऊंगा।
तो देखा दोस्तों, थोड़ी सी सूझबूझ और होशियारी से हम बड़ी से बड़ी मुसीबत का सामना कर सकते हैं। मूर्ख बगुले और नेवले की कहानी। कई साल पहले की बात है, एक जंगल में एक बरगद का पेड़ था। उस बरगद के पेड़ पर एक बगुला रहता था। उसी पेड़ के नीचे एक बिल में एक सांप भी रहता था। वो सांप बड़ा ही दुष्ट था। अपनी भूख मिटाने के लिए वो बगुले के छोटे-छोटे बच्चों को खा लिया करता था। इस बात से बेचारा बगुला बहुत परेशान था। मैं इस सांप का क्या करूं? मेरे न जाने कितने बच्चे इसने मार दिए। मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। एक दिन की बात है, सांप की हरकतों से परेशान होकर बगुला नदी किनारे जाकर बैठ गया। बैठे-बैठे अचानक उसकी आंखों से आंसू आ गए। बगुले को रोता देख नदी से केकड़ा बाहर आया और बोला,
अरे बगुले भैया, क्या बात है, यहाँ बैठे बैठे आंसू क्यों बहा रहे हो? क्या परेशानी है?
केकड़े की बात सुनकर बगुला बोला, क्या बताऊं केकड़े भैया, मैं तो उस सांप से परेशान हो गया हूँ। वो बार बार मेरे बच्चों को खा जाता है। घोंसला चाहे जितना भी ऊपर बना लूं, वो उस पर चढ़कर मेरे अंडे खत्म कर देता है। अब तो उसके डर से मैं दाना पानी लेने के लिए घर से बाहर भी कहीं नहीं जा सकता। जीना बहुत मुश्किल हो गया है। कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। अब तुम ही कुछ उपाय बताओ भैया। बगुले की बात सुनकर केकड़े ने सोचा,
बगुला तो अपना पेट भरने के लिए मेरे परिवार वालों और दोस्तों को ही खा जाता है। क्यों ना ऐसा कोई उपाय या योजना की जाए कि सांप के साथ साथ बगुले का भी खेल खत्म हो जाए।
तभी उसको एक उपाय सूझा। उसने बगुले से कहा,
एक काम करो बगुले भैया, तुम्हारे पेड़ के पीछे ही दूर नेवले का बिल है। तुम सांप के बिल से नेवले के बिल तक एक मांस का टुकड़ा बिछा दो। नेवला जब मांस खाने के लिए सांप के बिल तक जाएगा तो सांप को मार ही देगा।
बगुले को यह उपाय बहुत अच्छा लगा। उसने वैसा ही किया जैसा केकड़े ने कहा था, लेकिन इसका परिणाम उसे भी भुगतना पड़ा। जैसा कि आप जानते हैं कि बगुला केकड़े का भोजन करता है, तो केकड़े को बगुले से अपना बदला भी तो लेना था। सांप के टुकड़े खाते वक्त नेवला पेड़ के पास आ गया, तो उसने सांप के साथ-साथ बगुले को भी अपना शिकार बना लिया और इसी के साथ केकड़े की चालाकी से सांप भी मर गया और साथ में बगुला भी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि किसी की भी बात पर आंख बंद करके विश्वास नहीं करना चाहिए, साथ ही उसके परिणाम और दुष्परिणाम भी सोच लेने चाहिए।